सो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों मैं गोविंद जायसवाल। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है परिसंचरण तंत्र तथा परिसंचरण तंत्र के प्रकार। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम परिसंचरण तंत्र की परिभाषा को जानते हैं और उसके बाद में इसको हम समझते हैं। दोस्तों प्राणियों के शरीर में विभिन्न पदार्थों का आवश्यकता अनुसार आवागमन की क्रिया को सफलतापूर्वक संपन्न करने में एक विशेष तंत्र उपस्थित होता है जिसे परिसंचरण तंत्र कहते हैं। तो ये हमारा हो गया परिभाषा। अब हम इस चीज़ को समझते हैं। अब दोस्तों अगर हम परिसंचरण तंत्र को समझें तो यहाँ पर अगर हम मनुष्य की बात करें तो मनुष्यों में हमने आप सभी को पाचन की क्रिया को समझा दिया। अब पाचन की क्रिया में क्या होता है, भोजन आप करते हैं वो आपके ग्रास नली से होते हुए फिर आमाशय में जाता है, आमाशय से आपके ग्रहणी, फिर उसके बाद में छोटी आंत, बड़ी आंत, फिर गुदा द्वार, गुदा नाल, इस प्रकार से होते हुए आपकी जो पूरी पाचन की क्रिया होती है वो होती है। और ये जिस तंत्र में होता था उस तंत्र को हम बोलते थे आहार नाल। तो ये जो आपकी पाचन की क्रिया थी वो आपकी आहार नाल में हुई। अब ये जो परिसंचरण तंत्र है, अब जैसे आपका जो पाचन की क्रिया हुआ तो पाचन क्रिया के दौरान जो आपके भोजन से जो उपयोगी पदार्थ निकले, इन उपयोगी पदार्थ का अब आपके शरीर में उपस्थित कोशिकाओं तक पहुंचना जरूरी है। अब बात उठा कि कोशिकाएं किसे कहते हैं। दोस्तों कोशिकाएं क्या होती हैं, जो हमारा शरीर है वो छोटे-छोटे कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। कहने का मतलब है अगर हम आम भाषा में इसको समझें तो मान लीजिए जैसे कोई एक मकान है और ये जो मकान बना होता है वो छोटी-छोटी ईंटों से मिलकर बना होता है। तो ठीक इसी प्रकार से जो हमारे शरीर है ये छोटी-छोटी कोशिकाओं से मिलकर बनी होती है। एक चीज़ यहाँ पर मैं आप सभी को और बताना चाहूँगा कि ये जो कोशिकाएँ होती हैं ये कोशिकाएँ मिलकर ऊतक बनाती हैं और ऊतक किसी एक कार्य को करने में सक्षम होता है। तो इस प्रकार से आप जान चुके कोशिका को और ऊतक को। ये चीज़ आपको अभी इसी में यूज किया जाएगा, इसलिए हमने यहाँ पर बता दिया। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब आपका पाचन की क्रिया हो जाती है तो इसमें जो उपयोगी पदार्थ होते हैं इनका आपकी कोशिकाओं तक पहुँचना जरूरी होता है। तो ये आपके शरीर में उपस्थित कोशिकाओं तक कैसे पहुँचें, उसके बाद में क्या होता है कि जैसे ऑक्सीकरण के लिए इसके, तो यहाँ पर ऑक्सीजन जो होता है, ऑक्सीजन आपके शरीर में कैसे पहुँचे। तो ये क्या होता है कि आपके शरीर में जो यहाँ पर बहुत सारी नलिकाएं बिछी हुई होती हैं, जिसे आप नस बोलते हैं, जिसमें रक्त जैसे जो होता है, रक्त पूरी नलिकाओं में यहाँ पर पूरे शरीर में आपके यहाँ पर दौड़ता रहता है। तो ये क्या होता है कि बहुत सारी नलिकाएं आपके शरीर में बिछी हुई होती हैं और ये नलिकाएं जैसे कि आपका फेफड़ा हो गया, हृदय हो गया, इन सब सारी चीज़ों से जुड़ा रहता है। तो ये जो पूरा सिस्टम होता है ये हमारा कहलाता है परिसंचरण तंत्र। अब दोस्तों अगर हम बात करें परिसंचरण तंत्र के प्रकार के बारे में, तो परिसंचरण तंत्र दो प्रकार के होते हैं, जिसमें से हमारा पहला होता है खुला परिसंचरण तंत्र और दूसरा होता है बंद परिसंचरण तंत्र। तो हम सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं खुला परिसंचरण तंत्र के बारे में।
तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि सबसे पहले लिख लेते हैं और उसके बाद में इसको हम समझते हैं। दोस्तों वह परिसंचरण तंत्र जिसमें ऊतकों की कोशिकाएं सदैव रुधिर जैसी परिवहन पदार्थ के सीधे संपर्क में रहती हैं, खुला परिसंचरण तंत्र कहलाता है। कहने का मतलब क्या है कि जैसे अभी हमने आपको बताया था कि कोशिकाएं किसे कहते हैं, फिर हमने बताया था कि जो कोशिकाएं होती हैं इन्हीं कोशिकाओं से मिलकर ऊतक बनता है और वो जो ऊतक बनता है वो किसी एक कार्य को करने के लिए सक्षम होता है। तो यहाँ पर दो चीज़ हमने बताया था। तो हमारे शरीर में ऊतक ऊतक पाए जाते हैं, कोशिकाएँ पाई जाती हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो ऊतक और कोशिकाएँ हमारी होती हैं ये रक्त के सीधे संपर्क होती इस खुले परिसंचरण तंत्र में। यानी कि यहाँ पर क्या होता है कि वो नलिकाएं नहीं बहुत पाई जाती, जैसे कि हमने बताया था अभी परिसंचरण तंत्र में कि बहुत सारी नलिकाएं होती हैं और उसमें से रक्त दौड़ता रहता है। तो यहाँ पर वो नलिकाएं नहीं पाई जाती, यानी कि जो ये रक्त का संबंध होता है ऊतक और कोशिकाओं से ये डायरेक्ट रहता है। तो ये आपका हो गया खुला परिसंचरण तंत्र। अब हम बात करते हैं बंद परिसंचरण तंत्र के बारे में। अब दोस्तों इसको भी यहाँ पर हम सबसे पहले लिख लेते हैं और उसके बाद में इसको हम समझेंगे। दोस्तों वह परिसंचरण तंत्र जिसमें रुधिर वाहिनियों में बहता है तथा शरीर के ऊतक के साथ सीधे संपर्क में कभी नहीं आता, बंद परिसंचरण तंत्र कहलाता है। कहने का मतलब क्या है कि इस प्रकार के यानी कि बंद परिसंचरण तंत्र में क्या होता है कि जो आपके शरीर में ऊतक यानी जो कोशिकाएं उपस्थित होती हैं ये डायरेक्ट रुधिर के संपर्क में नहीं आती। ये क्या होती है कि हमारे शरीर में बहुत सारी वाहिनियाँ होती हैं, यानी कि जो अभी हमने बताया कि आपके शरीर में बहुत सारी पाइप लाइन बिछी होती है, यानी कि बहुत सारी पाइप लाइन होती है जिसमें रुधिर दौड़ता रहता है। तो ये जो रुधिर का संपर्क होता है कोशिका से ये डायरेक्ट नहीं होता है। तो ये आपका होता है बंद परिसंचरण तंत्र। तो ये आपका हो गया परिसंचरण तंत्र। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों यदि आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर प्रेस कर लीजिएगा बेल आइकन को, जिससे कि आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों बस यहीं पर दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।